देश में फल और सब्जियों की महंगाई फिर से भड़कने की आशंका बढ़ गई है। इस वजह से फलों और सब्जियों की आने वाले दिनों में महंगाई हो सकती है, फल और सब्जियां महंगी हो सकती हैं। वजह है गर्मी। गर्मी के कारण भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान के निदेशक एसके सिंह का कहना है कि देश के कुछ हिस्सों में फल और सब्जियों का उत्पादन प्रभावित हो सकता है और महंगाई 10 से 30 फीसद तक इस उत्पादन का घटने की आशंका है और इसकी वजह से महंगाई भड़क सकती है। सर, पहला सवाल ये कि कौन सी ऐसी फसलें होंगी, कौन सी ऐसी फल सब्जियां होंगी जिन पर असर दिखेगा?
शुभम, इस साल गर्मी को लेकर दो तरीके के महत्वपूर्ण आकलन हमारे पास हैं। एक तो ये कि मानसून पर अल नीनो का असर हो सकता है, जिसकी संभावनाएं हमें Indian Institute of Horticultural Research के इसके आकलन में दिखाई देती हैं, और दूसरा है कि गर्मियों की जल्दी शुरुआत हुई है, जिसका असर हमें रबी की फसल पर दिखाई दे रहा है। पर ये साल फल सब्जियों के हिसाब से काफ़ी चुनौतीपूर्ण रह सकता है अगर हम तापमान की दृष्टि से देखें। जिन फसलों पर सबसे ज़्यादा असर पड़ने की संभावना दिख रही है उनमें आम है, मैंगो की फस, की फसल है, इसके साथ आ, आ, जो लीची, सिट्रस फ्रूट, संतरा और मौसमी, वाटरमेलन्स, बनाना, कैश्यू, यानी भारत की फल सब्जियों की और नकदी फसलों का एक जो बड़ा हिस्सा गर्मियों के मौसम में होता है उस पर के उत्पादन पर 10 से 30 परसेंट तक की कमी आ सकती है। इंस्टीट्यूट का ये भी आकलन है कि सब्जियां, लीफी वेजिटेबल्स हैं, जैसे कि कैबेज है, कली फ्लावर्स है, है टोमेटोज़ है, इनके आकार में कमी आ सकती है, यानी इनकी न्यूट्रिशन वैल्यू और इनके आकार में भी कमी आ सकती है। गर्मी का ये असर लंबे समय के बाद इस तरीके का, का असर देखा जा रहा है। इस तरीके की खबरें पहले ही आ चुकी थी शुभम, इस एक हफ्ते पहले से ही आ रही हैं कि महाराष्ट्र में जो अल्फांसो मैंगो के प्रोड्यूसर्स हैं, जो सबसे पहले आने वाला आम है बाजार में, उन्होंने उत्पादन में करीब 40 परसेंट की गिरावट की आशंका पहले से जाहिर की है। आम के के मैंगो की का जो कल्टीवेशन होता है कई सारे क्षेत्रों में, वहाँ से आम की फसल कमज़ोर होने का का और उसके का के संकेत शुरुआत से मिलने लगे हैं। हीट की जो कंडीशन है, और ख़ासतौर से मौसम विभाग ये मान रहा है कि इस साल जो हीट वेव की कंडीशन बनती दिखा दिखाई दे रही है, है उस वो वो परिस्थिति आने वाले समय में और आगे बढ़ेगी। फरवरी में जो औसत एवरेज मैक्सिमम टेम्परेचर है वो करीब करीब उनतीस डिग्री से ऊपर निकल चुका है, उनतीस दशमलव पाँच डिग्री के आसपास निकल गया है, और इसका असर हमें अब अगले तीन चार महीनों में फल सब् फल सब्जियों के उत्पादन के तौर पर दिखाई देगा। इसमें बनानाज भी शामिल है, खासतौर से महाराष्ट्र के इलाके में बनाना की फसल फसल पर असर पड़ेगा या उसके उत्पादन में कमी आएगी।
सर, अगर <clears throat> इसकी रोशनी में खाद्य महंगाई को देखें तो वहाँ क्या गणित बनेगा, क्या समीकरण बनेंगे?
खाद्य महंगाई की तस्वीर और ज़्यादा विकट हो रही है और उसकी और ये समस्या हमने जनवरी जनवरी से ही बढ़ती हुई देखी थी। अब दोनों बड़े मोर्चे थाली के, फल सब्जियों की महंगाई महंगाई में गिरावट देखी थी हमने अक्टूबर नवंबर के दौरान, और उसी समय भारत में खाद्य महंगाई में थोड़ी कमी भी देखी गई थी और इस तरीके की भविष्यवाणी की गई थी कि फूड इन्फ्लेशन पर नियंत्रण हो रहा है। लेकिन अब मौसम इस साल का सबसे बड़ा खलनायक है। अनाजों की तरफ से हमने देखा कि गेहूं की फसल को लेकर आकलन आ रहे हैं कि गेहूं की की पैदावार घट सकती है, हालांकि अभी स्पष्ट रूप से सामने आंकड़ा नहीं आया है। और दूसरी तरफ फल और सब्जियों के उत्पादन पर भी असर पड़ने की संभावना है। इसलिए खाद्य महंगाई इस साल सरकार की सबसे बड़ी चुनौती रहेगी, रिजर्व बैंक की सबसे बड़ी चुनौती रहेगी। वो आप इसके तार बाकी चीज़ों से जोड़ सकते हैं। हमने पिछला पूरा साल सात फीसदी से ऊपर की खाद्य महंगाई में देखा शुभम। सारी खाद्य सारी खाद्य वस्तुएं दूध से लेकर अनाज तक और फल सब्जियों तक ज़्यादातर जगह जगह महंगाई रही और उसने भारत में लोगों की खपत को भी भी कम किया और उनके जीवन जीने की लागत भी बढ़ाई। केवल एक ही खबर महंगाई के मोर्चे से थोड़ी राहत भरी आती है और वो सरसों को लेकर, मस्टर्ड को लेकर आ रही है। सब माना जा रहा है कि इस बार तिलहन का उत्पादन अच्छा रहने की संभावना है और इसलिए बाजार में कीमतें एमएसपी से नीचे चली गई हैं। यानी खाद्य तेल को लेकर थोड़ा सा दबाव कम हो सकता है, लेकिन भारत को बड़े पैमाने पर खाद्य तेल का आयात करना पड़ता है, तो इसलिए इंपोर्टेड इन्फ्लेशन का असर तो खाद्य तेल की कीमतों पर रहेगा ही।